सावन माह में शिवलिंग पर अर्पित करें ये पत्ते, रातों रात चमक जाएगी किस्मत। सावन माह का हिंदू धर्म में विशेष महत्व माना जाता है। जैसा कि आप सभी को पता है कि सावन माह का पवित्र महीना और भगवान शिव का अति प्रिय महीना श्रावण मास आज से यानी 22 जुलाई से आरंभ हो चुका है। वैदिक पंचांग के अनुसार सावन महीने की शुरुआत सोमवार 22 जुलाई से हो चुकी है और इसका समापन 19 अगस्त सोमवार को होगा। इस बार सावन माह में 5 सोमवार पड़ रहे हैं। साथ ही इस बार सावन माह की शुरुआत और समापन दोनों ही सोमवार के दिन होने से बहुत ही दुर्लभ संयोग बना हुआ है। साथ ही इस बार सावन माह में प्रीति योग, आयुष्मान योग, शश योग और नवम पंचम योग, साथ ही सर्वार्थ सिद्ध योग का भी निर्माण हुआ है, जिससे सावन माह का महत्व और भी ज्यादा बढ़ गया है। सावन का महीना भगवान शिव को अति प्रिय होता है। सावन के महीने में सुबह से लेकर रात तक सभी शिव मंदिरों में भारी भीड़ एकत्रित होती है, जिसमें भगवान शिव को जल चढ़ाया जाता है। भगवान शिव ऐसे देवता हैं जो बहुत ही जल्द प्रसन्न हो जाते हैं। साथ ही भगवान शिव को बेलपत्र बहुत ही प्रिय होता है। इसके अलावा भगवान शिव को बेलपत्र के अलावा कई ऐसे पत्ते होते हैं जिसे शिवलिंग और भगवान भोलेनाथ पर चढ़ाने से भगवान शिव जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों की हर एक मनोकामना को पूर्ण करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सावन माह का महत्व क्या है और सावन माह में भगवान शिव को कौन से पत्ते अर्पित करने से सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से हर हर महादेव जरूर लिखें। चलिए सबसे पहले जानते हैं कि हिंदू धर्म में सावन माह का महत्व क्या है। सावन माह का हिंदू धर्म में विशेष महत्व माना जाता है। सावन महीने में ही भगवान शिव के निमित्त कांवड़ भी लाई जाती है, जिसे सावन महीने की शिवरात्रि के दिन उचित विधि विधान के साथ भगवान शिवजी के मंदिर में अर्पित किया जाता है।
वैसे तो साल भर भगवान शिव की भक्ति की जाती है, लेकिन सावन मास में भगवान शिव की पूजा अर्चना करने से मनचाही इच्छा जल्द ही पूरी होती है, क्योंकि सावन का महीना भगवान शिव का अति प्रिय महीना होता है। साथ ही सावन माह में नित्य रूप से शिवलिंग पर जल अर्पित करना चाहिए। शिवलिंग पर जल चढ़ाने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। इसके अलावा सावन महीने के सोमवार के दिन जो व्यक्ति विशेष रूप से भगवान शिव की पूजा अर्चना करता है और व्रत करता है, उसकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं। वहीं जिन कन्याओं को अच्छे वर की चाहत है या जो महिलाएं अपने पति के साथ अपने रिश्ते को मजबूत बनाए रखना चाहती हैं, उन्हें सावन माह में व्रत जरूर करना चाहिए। साथ ही पुरुष भी इस व्रत को कर सकते हैं। इससे आपको मनचाहे फल की प्राप्ति होगी। आइए अब जानते हैं कि सावन माह में भगवान शिव को कौन से पत्ते अर्पित करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नंबर एक, आम के पत्ते। जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति के लिए सावन माह में भगवान शिव को आम के पत्ते अर्पित करें। शिवलिंग पर आम के पत्ते अर्पित करने से भगवान शिव अपने भक्तों का दुर्भाग्य दूर करते हैं, साथ ही धन लाभ की संभावनाएं बनती हैं और घर से नकारात्मक ऊर्जा का दुष्प्रभाव भी दूर हो जाता है, जिससे घर में सकारात्मक माहौल बना रहता है। नंबर दो, आक का पत्ता। आक के फूल और आक का पत्ता दोनों ही चीजें भगवान शिवजी को बेहद प्रिय है। मान्यता है कि जो भी भक्त सावन माह में भगवान शिव को आक के पुष्प और पत्ते अर्पित करता है, भगवान शिव उसके दैहिक, दैविक और भौतिक सभी तरह के कष्ट हर लेते हैं। नंबर तीन, अपामार्ग। सावन माह में अपामार्ग के पत्तों को शिवलिंग पर अर्पित करने से विशेष लाभ मिलता है। इन्हें शिवलिंग पर अर्पित करने से व्यक्ति को सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और घर से नकारात्मक ऊर्जा का दुष्प्रभाव दूर हो जाता है, जिससे घर में सुख शांति बनी रहती है। नंबर चार, बांस के पत्ते। पुराणों में यह वर्णन किया गया है कि संतान सुख के लिए भगवान शिव की पूजा करते समय भगवान भोलेनाथ को बांस के पत्ते चढ़ाने चाहिए। इससे संतान की प्राप्ति होती है।
साथ ही इससे सुख समृद्धि आती है। इसलिए सावन माह में अपनी इच्छा को पूर्ण करने के लिए भगवान शिव को बांस के पत्ते जरूर अर्पित करें। नंबर पाँच, पीपल का पत्ता। शास्त्रों के अनुसार पीपल में त्रिदेवों का वास होता है। पीपल के पत्तों पर भगवान शिव का वास होता है, इसलिए भगवान शिव को सावन माह में पीपल के पत्ते अर्पित करने से ग्रहों के दोष दूर होते हैं और घर परिवार में सुख समृद्धि आती है। नंबर छः, धतूरे का पत्ता। शिव पुराण के अनुसार शिवजी को धतूरा बहुत प्रिय है, इसलिए सावन माह में धतूरे के पत्ते शिवलिंग पर चढ़ाने से भक्त के सभी बुरे विचार नष्ट होते हैं और सोच सकारात्मक बनती है। नंबर सात, बेलपत्र। भगवान शिव को बेलपत्र अति प्रिय है। भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करके उन्हें बहुत जल्दी ही प्रसन्न किया जा सकता है। शास्त्रों के अनुसार बेलपत्र भगवान शिव के तीनों नेत्रों का प्रतीक माना गया है, इसलिए सावन के महीने में भगवान शिव और माता पार्वती को एक साथ बेलपत्र चढ़ाने से सुख समृद्धि, धनैश्वर्य और सुख शांति मिलती है। नंबर आठ, भांग के पौधे का पत्ता। सावन का महीना हो और भांग का जिक्र न हो, भला ऐसा कैसे हो सकता है। दरअसल बेलपत्र के बाद भगवान भोलेनाथ को दूसरा सबसे प्रिय भांग का पत्ता है। तभी तो ज्यादातर भोलेनाथ के भक्ति गीतों में भांग का जिक्र किया जाता है। अगर आप इस सावन भगवान शिव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो भांग के पत्ते या भांग का शरबत बनाकर शिवलिंग पर अर्पित करें। मान्यता है कि जब भगवान शिव ने विष का सेवन किया था, उस समय जहर का उपचार करने के लिए भांग के ही पत्तों का इस्तेमाल किया गया था। आयुर्वेद में भांग को औषधि के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। नंबर नौ, दूर्वा। धार्मिक मान्यता के अनुसार दूर्वा में अमृत का अंश होता है। भगवान शिव और उनके पुत्र गणेश जी को दूर्वा बेहद प्रिय है। भगवान शिव को दूर्वा अर्पित करने से अकाल मृत्यु का भय दूर होता है। इसलिए आप सावन माह में शिवलिंग पर दुर्वा भी अर्पित कर सकते हैं। नंबर दस, शमी पत्र। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव को शमी के पत्ते बहुत ही प्रिय हैं।
भगवान शिव को शमी के पत्ते अर्पित करने से वह बहुत प्रसन्न होते हैं। इसलिए सावन माह में भगवान शिव के साथ साथ भगवान गणेश को भी शमी के पत्ते अर्पित करने चाहिए। इसके लिए एक पीतल, तांबे या कांसे के लोटे में थोड़ा सा गंगाजल, सफ़ेद चंदन, चावल आदि मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें। इसके बाद शमी का पत्ता उन्हें अर्पित कर दें। ऐसा करने से भोलेनाथ के साथ साथ आप पर भगवान गणेश की कृपा भी बनी रहेगी। तो यही था आज की वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।